वीडियो के पसंद आने पर लाइक से सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.
Students, आज का हमारा चैप्टर है accounting ratio twelfth commerce student के लिए। बहुत दिन से ये सारे क्वेश्चन पेंडिंग पड़े हुए थे, कुछ खास नहीं है, फिर भी आप लोगों का रिक्वेस्ट है तो मैं इसे बना के सॉल्व कर रहा हूँ। क्वेश्चन कर रहा है डेटर्स टर्नओवर रेशियो निकालने के लिए, चूँकि एक से लेकर तीस तक बना हुआ है, उधर जो है ना शायद क्वेश्चन नंबर याद नहीं है, शायद साठ से बना हुआ है, आप लोग देख लीजिएगा, प्लेलिस्ट में सारा कुछ दिया हुआ है। यदि आपको क्वेश्चन नहीं मिले तो आप हमें कमेंट करेंगे, मैं आपको प्लेलिस्ट का लिंक शेयर कर दूंगा, ठीक है ना। तो यहाँ क्वेश्चन कर रहा है निम्नलिखित विवरणों से देनदार आवर्त अनुपात की गणना कीजिए। डेटर्स टर्नओवर रेशियो आपको निकालना है। दिया हुआ है क्या सब? टोटल सेल्स दिया हुआ है, कैश सेल्स दिया हुआ है, सेल्स रिटर्न दिया हुआ है, सन्ड्री डेटर्स दिया हुआ है, ओपनिंग और क्लोजिंग बैलेंस दिया हुआ है, डेटर्स का ओपनिंग क्लोजिंग बैलेंस दिया हुआ है। तो सबसे पहले आपको देखना क्या है इसमें कि जो आपको निकालना है उसका फॉर्मूला क्या होता है। डेटर टर्नओवर का रेशियो का फॉर्मूला होता है नेट क्रेडिट सेल्स। देखिए यहाँ बना हुआ है, मैं इसमें समझा देता हूँ आपको। ये है डेटर्स टर्नओवर रेशियो, इसका फॉर्मूला होता है net credit sales divide by average debtors, मतलब शुद्ध उधार बिक्री भागा औसत देनदार से आप भागा लगा दीजिए। ऐसा करने से जो आएगा वो कहलाएगा डेटर्स टर्नओवर रेशियो कहलाएगा। तो क्वेश्चन में जो है ना नेट क्रेडिट सेल्स दिया हुआ है, ये टोटल सेल्स दिया हुआ है एक लाख पचहत्तर हज़ार। फिर आगे लिखा हुआ है कैश सेल्स कितना है, बीस percent of total sales. Sales return दिया हुआ है आउट ऑफ क्रेडिट सेल्स कितना, दस हज़ार। तो हम क्या करेंगे, टोटल सेल्स में से लेस कर देंगे कैश सेल्स, फिर लेस कर देंगे हम सेल्स रिटर्न, जो आएगा वो कहलाएगा नेट क्रेडिट सेल्स कहलाएगा। तो टोटल सेल्स है एक लाख पचहत्तर हज़ार, कैश सेल्स दिया हुआ है twenty percent of total sales, एक लाख पचहत्तर हज़ार का ये जो एक लाख पचहत्तर हज़ार है इसका बीस परसेंट, ये हो गया पैंतीस हज़ार। फिर माइनस कर देंगे हम विक्रय वापसी दिया हुआ है क्वेश्चन में दस हज़ार, ये जो है ना एक लाख पचहत्तर हज़ार में से पैंतीस और दस पैंतालीस माइनस करेंगे हम, तो ये हो गया एक लाख तीस हज़ार। शुद्ध उधार बिक्री निकल चुका है एक लाख तीस हज़ार। अब आपको निकालना है औसत देनदार, opening plus closing divide by two. Question में ओपनिंग दिया हुआ है आठ हज़ार, क्लोजिंग दिया हुआ है बारह हज़ार, जोड़ के दो से भागा लगा दो, ये होता है कितना, दस हज़ार हो गया, ठीक है। अब आपको निकालना है डेटर्स टर्नओवर रेशियो, इसका होता है नेट क्रेडिट सेल्स एक लाख तीस हज़ार डिवाइड बाई ए डी, मतलब एवरेज डेटर्स, दस हज़ार भागा लगा दो, ये होता है तेरह टाइम्स, ठीक है ना। ये था क्वेश्चन नंबर थर्टी वन। अब आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी टू में। तो ये अब इसमें थर्टी टू में क्या सब कह रहा है वो हम एक बार आपको पढ़ के सुनाते हैं। थर्टी टू में कह रहा है, यहाँ भी सेम क्वेश्चन है, आपको निकालना है देनदार आवर्त अनुपात की गणना करनी है। कुल उधार, कुल बिक्री दिया हुआ है, उधार बिक्री जो है कुल बिक्री का सेवेंटी परसेंट है, तो कुल बिक्री है छः लाख, इसका निकालो सेवेंटी परसेंट। क्वेश्चन में कुल बिक्री दिया हुआ है कितना, छः लाख दिया हुआ है, इसका सेवेंटी परसेंट जो है उधार बिक्री है, ठीक है ना। फिर विक्रय वापसी जो है ना उधार बिक्री का चार बटे पाँच भाग जितना है उसका फोर फिफ्थ जो है सेल्स रिटर्न है। आइए देखते हैं क्या सब करना है इसमें। यहाँ देखिए, तो क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, फार्मूला सेम हो जाएगा। क्रेडिट सेल्स उधार बिक्री जो है seventy percent of total sales, तो कुल बिक्री है साठ सॉरी छः लाख का सत्तर परसेंट, ये हो गया चार लाख बीस हज़ार। ये क्या निकल गया, ये निकल गया उधार बिक्री। सेल्स रिटर्न दिया हुआ चार बटे पाँच भाग, तो ये हो गया कितना पच्चीस हज़ार, ठीक है ना। तो चार लाख बीस हज़ार में से लेस कर देंगे हम पच्चीस हज़ार, नेट क्रेडिट सेल्स निकल आएगा। आइए, तो उधार बिक्री है कितना पच्चीस हज़ार है, इसका चार बटे पाँच भाग, ये हो गया बीस हज़ार, मतलब उधार बिक्री जो है ना बीस हज़ार हो गया आपका विक्रय वापसी हो गया। तो आपको निकलना है नेट क्रेडिट सेल्स, चार लाख बीस हज़ार जो उधार बिक्री है, बीस हज़ार जो विक्रय वापसी है, नेट क्रेडिट सेल्स हो गया चार लाख। फिर आगे आपको निकालना है debtors turnover ratio, net credit sales ये है चार lakh divide by average debtors. Average debtors जो है यहाँ पे निकाला हुआ है, ओपनिंग प्लस क्लोजिंग, ओपनिंग दिया हुआ है छत्तीस हज़ार छः सौ पच्चीस, क्लोजिंग है तैंतालीस तीन सौ पचहत्तर, दोनों को जोड़ के दो से भागा लगा देंगे हम, ये होता है कितना चालीस हज़ार होता है, ठीक है ना। तो चालीस हज़ार को हम चालीस हज़ार से हम डिवाइड कर देंगे, चार लाख भागा चालीस हज़ार, तो ये हो गया टेन टाइम्स। ये क्या निकला, ये निकल गया डेटर्स टर्नओवर रेशियो। अगला क्वेश्चन में भी आपको सेम प्रोसेस से निकालना है डेटर्स टर्नओवर रेशियो, एंड इसमें निकालना है एक नया चीज़ में दिया हुआ है एवरेज कलेक्शन पीरियड। क्वेश्चन में दिया हुआ है क्या सब, वो एक बार देखिए आप। क्वेश्चन में दिया हुआ है नेट क्रेडिट सेल्स दिया हुआ है सत्ताईस लाख, डेटर्स है चार लाख बीस हज़ार, बीस रिसीवेबल है कितना तीस हज़ार, इतना कुछ दिया हुआ है। तो नेट क्रेडिट सेल्स दिया हुआ है सत्ताईस लाख, डेटर्स दिया हुआ है चार लाख बीस हज़ार और फिर बीस रिसीवेबल दिया हुआ है तीस हज़ार। आपको निकालना है डेटर्स टर्नओवर रेशियो, इसका फॉर्मूला सेम होता है नेट क्रेडिट सेल्स बटे एवरेज ट्रेड रिसीवेबल। चूँकि ओपनिंग क्लोजिंग नहीं दिया रहे डेटर्स का, तो ऐसे कंडीशन में क्या निकालते हैं, एवरेज ट्रेड रिसीवेबल निकालते हैं, ठीक है ना। तो एवरेज का मतलब है दोनों को आप जोड़ लीजिए, ठीक है ना। ये जो है डेटर्स है चार लाख बीस हज़ार और बीस रिसीवेबल है तीस हज़ार, दोनों को जोड़ लो, कुल निकल जाएगा चार लाख पचास हज़ार, ये आपका एवरेज रिसीवेबल है। और नेट क्रेडिट सेल्स है सत्ताईस लाख, सत्ताईस लाख भागा कितना चार बीस प्लस तीस चार पचास, यहाँ देखिए क्या हुआ है सत्ताईस लाख भागा चार लाख पचास हज़ार, भागा लगाने से जो आएगा वही कहलाएगा आपका डी टी आर, शॉर्ट में बोलते हैं इसको हम डेटर टर्नओवर रेशियो, ये हो गया सिक्स टाइम। आगे आपको निकालना है एवरेज कलेक्शन पीरियड, इसका फॉर्मूला होता है number of days in a year, मतलब एक साल में कितना दिन होता है, डिवाइड बाय यही एवरेज, ये D T R debtor turnover ratio. तो एक साल में जो है तीन सौ पैंसठ दिन होता है और आपका जो है डेटर टर्नओवर रेशियो दिया हुआ है सिक्स टाइम, भागा लगा दो, ये निकल गया सिक्सटी वन डेज, ठीक है ना। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं थर्टी फोर, यहाँ भी सेम कंडीशन है, आपको निकालना है डेटर टर्नओवर रेशियो निकालना है। तो यहाँ भी ओपनिंग क्लोजिंग दिया हुआ है, तो हम पहले बोले हुए ओपनिंग क्लोजिंग डेटर्स दिया रहे तो आपको एवरेज डेटर्स निकालना होता है। एवरेज कैसे निकालेंगे आप, दोनों को जोड़ के दो से भागा लगा दो, ये सैंतीस प्लस तैंतालीस जोड़ने से अस्सी होता है, भागा दो, ये हो गया कितना चालीस हज़ार। तो एवरेज डेटर्स आपका निकल यहाँ पर ऐसे यहाँ निकाल दिया है, एवरेज डेटर्स सैंतीस प्लस तैंतालीस भागा दो, ये हो गया अस्सी भागा दो, ये हो गया कितना चालीस हज़ार। आगे आपको निकालना है डेटर्स टर्नओवर रेशियो, क्वेश्चन में जो है टोटल सेल्स दिया हुआ है छः लाख, सेल्स रिटर्न दिया हुआ है, सॉरी कैश सेल्स दिया हुआ है अस्सी हज़ार, तो कुल बिक्री है छः लाख, नगद है कितना अस्सी, तो अस्सी हम घटा देंगे, हम उधार निकल जाएगा पाँच लाख बीस हज़ार, तो पाँच बीस में हम क्या करेंगे, चालीस हज़ार से भागा लगा देंगे हम, तो पाँच बीस भागा चालीस हज़ार, ये निकल गया thirteen times debtor turnover ratio. फिर आपको इसमें निकालना है एवरेज कलेक्शन पीरियड। इसका फॉर्मूला होता है एवरेज डेटर्स बटे क्रेडिट सेल्स पर डे, मतलब या फिर डेज इन ए ईयर। तो एवरेज डेटर्स है आपका कितना, पाँच लाख बीस हज़ार है, डिवाइड बाय तीन सौ पैंसठ, एक साल में तीन सौ पैंसठ दिन होता है। ऐसा करने ये निकल गया आपका credit sales per per day निकल गया चौदह सौ पच्चीस। फिर आपको निकालना है एवरेज कलेक्शन पीरियड, तो ये हो गया आपका जो है ना, ये है चालीस हज़ार एवरेज डेटर्स, और फिर क्रेडिट सेल्स पर डे निकाल चुके हैं हम कितना, चौदह सौ पच्चीस भागा लगा दो, ये हो गया अट्ठाईस डेट अप्रोक्स, ठीक है ना। फिर अगला क्वेश्चन है, यहाँ भी आपको निकालना है एवरेज कलेक्शन पीरियड। इसी नियम से आपको निकालना है एवरेज कलेक्शन पीरियड, सेम से आपको यहाँ निकालना है थर्टी फाइव में। तो इसका फॉर्मूला आपको पता ही है, डेज इन ईयर, तो एक साल में तीन सौ पैंसठ दिन होता है, पता है आपको। फिर ट्रेड रिसीवेबल है, टर्नओवर रेशियो निकालना होता है। फिर आपको ट्रेड रिसीवेबल टर्नओवर रेशियो निकालने का फॉर्मूला होता है net credit revenue from operation, तो सेल्स का ही दूसरा नाम है रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, ठीक है ना। इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। तो नेट क्रेडिट रेवेन्यू या सेल्स उसी को बोलते हैं हम, divide by average trade receivable, क्योंकि हम पहले बोल चुके हैं जब क्वेश्चन में ओपनिंग क्लोजिंग दिया रहे तो एवरेज डेटर्स निकालते हैं, नहीं दिया रहे तो ट्रेड रिसीवेबल निकालते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर ओपनिंग क्लोजिंग नहीं दिया हुआ है तो ऐसे कंडीशन में आपको क्या निकालना है, एवरेज ट्रेड रिसीवेबल निकालना है। आइए सबसे पहले आपको निकालना है क्या, इसमें क्रेडिट रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन निकालना है, मतलब उधार बिक्री कितना हुआ है। तो कुल बिक्री जैसा पहले किया वैसे करेंगे हम, total sales minus cash sales minus sales return. कुल बिक्री है एक लाख माइनस नगद है बीस माइनस बिक्री वापसी है सात, माइनस कर दो, उधार बिक्री हो गया कितना तिहत्तर हज़ार, ठीक है ना। एक आइटम निकल चुका है। फिर आपको निकालना है एवरेज ट्रेड रिसीवेबल, तो, तो डेटर्स प्लस बीस रिसीवेबल को जोड़ लेंगे हम, दोनों दिया हुआ है, डेटर्स है नौ हज़ार, बीस रिसीवेबल है दो हज़ार, कुल कितना हो गया ग्यारह हज़ार हो गया। फिर आपको आगे निकालना है ट्रेड रिसीवेबल टर्नओवर रेशियो, इसका फॉर्मूला आप पहले भी जो है ना जान चुके हैं। तो इसका होता है ये आपका जो है ना उधार बिक्री है तिहत्तर हज़ार डिवाइड बाय एवरेज कितना निकाल चुके हैं ग्यारह हज़ार निकाल चुके हैं ना, तो तिहत्तर भागा ग्यारह ये हो गया छः पॉइंट छः टाइम्स। फिर आपकी आपको निकालना है एवरेज कलेक्शन पीरियड, इसका फॉर्मूला होता है days in year divide by average या, या फिर ट्रेड रिसीवेबल टर्नओवर, डिवाइड कर देंगे हम, ये हो जाएगा 55.3 डेज। ये था हमारा क्वेश्चन नंबर इकतीस से पैंतीस तक। उम्मीद करते हैं कि वीडियो पसंद आया होगा। फिर भी यदि आपको कोई कन्फ्यूजन रह जाए तो आप हमें बेझिझक कमेंट करेंगे और आपकी इस प्रॉब्लम को हम अगले वीडियो में सॉल्व करने का पूरा प्रयास करेंगे। Thanks for watching.